दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे फ्रेंच मोल्डिंग के बारे में तो देखिए सबसे पहले मैं आपको दिखा पा रहा हूँ फ्रेंच मोल्डिंग तो ये फ्रेंच मोल्डिंग इस दिवार पर हम इंस्टोल कर रहे हैं तो देखिए सबसे पहले जो पूरी की पूरी दिवार है उस पर फ्रेंच मोल्डिंग इंस्टॉल हो रही है और सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर हमने 6 बोक्स बनाई है टोटल जिसमें से 3 बोक्स उपर वाले बड़े रखे हैं और इसी के साइज के अक् उपर वाला बोक्स बनाया है और इसी परकार से जो निच्चे वाला बोक्स है 46 इंच बाई 30 इंच का और तीन निच्चे और तीन उपर इस साइड परकार से हमने यह बोक्स बनाया है फ्रेंच मोल्डिंग से तो दोस्तों अगर बात करें इसकी 30 mm की फ्रेंच मोल्डिंग अगर बात करें कोष्ट की 14 फुट की ये दिवार इस पर ये डिजाइन बनाने में अगर सिंगल फ्रेंच मॉल्डिंग आप बनवाना चाहते हो ऐसे ऐसे 6 बोक्स बनवाना चाहते हो तो मतर 5,000 रुपई इसका खर्च आया है और जिसमें सब कुछ इंकलोड रहता है और का वरक तो करवा सकते हो किसी भी दिवार पर जिस पर पेंट होना हो आपका उससे पहले आपका ये वरक हो जाएगा तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, सेर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाले दिखा देता हूँ, यह देखिए, कॉर्णर जो बिल्कुल बढ़िया, यह थोड़ा सा तो इतना तो आता है समय, यह देखिए, बिल्कुल फनीशिंग के साथ वरक हुआ है, तो दोस्तों यह सिर्फ पांजार रुपए घर्च वाली दिवार है, अगर आप भी चाहते हो ऐ तर पांजार रुपे में